आज का क्लास हम लोग शुरू करते हैं। आज के क्लास के आज की क्लास में हम लोग पहले सबसे पहले पढ़ेंगे mass defect के बारे में। My dear, बहुत दिनों से हमारा क्लास लगातार चल रहा है और 30 दिसंबर तक हम लोगों का टारगेट है कि आपका क्रैश कोर्स कंप्लीट करा दिया जाए my dear, ताकि आप एक महीना आपके पास रहे, बहुत आसानी से एक, एक महीनों में आप रिवीजन, इतनी पर्याप्त रिवीजन आप कर पाएँ ताकि सभी students 80 plus marks, 90 plus marks भी लेकर के exam में आ जाए my dear. मेरा कोशिश तो यही है और आशा करता हूँ जो भी students लगातार देख रहे हैं वो इतने मार्क्स बहुत आसानी से लेकर के आएंगे भी। बस करना वही है, आपको सुबह वाली ये वीडियो देखनी है, नोट्स बनाना है, उसका रिवीजन करना है। ऑब्जेक्टिव की क्लासेस जब भी होंगी, जब भी वीडियो आ रही है ऑब्जेक्टिव क्लास की अल्टरनेट करके आ रही हैं, एक दिन दो दिन गैप करके आ रही हैं, पर आने वाले कुछ दिनों में जब टाइम मुझे मिलने लगेगा तो हर रोज़ आपकी ऑब्जेक्टिव की क्लास वापस से शुरू हो जाएंगी my dear. और 30 दिसंबर तक आपका syllabus पूरी तरह से समाप्त करा दिया जाएगा। तो आप इस बात के लिए निश्चिंत रहें। आप physics की तैयारी जितना मैं करा रहा हूँ बस उसके हिसाब से करते रहें my dear. आज का क्लास शुरू करते हैं। nucleus वाले चैप्टर में हम लोग पढ़ रहे थे और nucleus में आज हम लोग पढ़ने वाले हैं mass defect के बारे में my dear. Mass defect के, जैसा कि आपके यहाँ लिखा हुआ है बोर्ड पे, mass defect के बारे में हम लोग को पढ़ना है। अब ये क्या होता है इस बात को बताने से पहले मैं आप सभी को बताना चाहता हूँ एक बात, क्या आइंस्टीन के बारे में। आइंस्टीन ने जो इक्वेशन दिया है E is equal to M C square, उसके उनके हिसाब से क्या कुछ होनी चाहिए। वहाँ पे मैंने आपको एक बात बताई थी, आइंस्टीन थ्योरी जब पढ़ाया था तभी बताया था मैंने कि आइंस्टीन के अकॉर्डिंग किसी भी बॉडी के पास जो एनर्जी होती है उसके लिए, उस एनर्जी के लिए रेस्पॉन्सिबल उस बॉडी का मास होता है my dear. Einstein के हिसाब से किसी भी बॉडी का जो मास होता है उस मास की वजह से, द्रव्यमान की वजह से ही किसी भी वस्तु में ऊर्जा आता है। ये बात आइंस्टीन कहते हैं। यानी मास होगा तो ही एनर्जी आएगा, मास जितना कम उसके पास उतनी ही एनर्जी कम, ये वो कंसेप्ट देते हैं। यानी उनका कहना था कि किसी बॉडी की जो मास होती है वही एनर्जी में कन्वर्ट होती है जब वो बॉडी मूव कर रही होती है तो my dear. अब जो है mass defect की बात करते हैं, इसका मतलब आइंस्टीन की थ्योरी के अकॉर्डिंग क्या हो गया, मास ही एनर्जी में कन्वर्ट होगा, और जब मास एनर्जी में कन्वर्ट होगा तो मास कम होगा, घटेगा my dear. ये बात आपको दिमाग में बैठा के रखनी है। अब दूसरी बात करते हैं, कभी भी दो चीज़ें जब आपस में मिलती हैं, ये नेचर्स का रूल है, ये इंसानों के साथ साथ हर किसी पे लागू होता है। कभी भी जब दो चीज़ें आपस में मिलती हैं my dear, तो वहाँ हीट बनता है, एनर्जी रिलीज होती है my dear, ऊर्जा मुक्त होता है। कभी भी दो वस्तुएं या कोई भी दो चीज़ें आपस में जब मिलेंगी तो वहाँ पे एनर्जी रिलीज होती है बाहर। अब आइंस्टीन पे आइए, एनर्जी रिलीज हुई होगी तो जाहिर सी बात है मास ही एनर्जी में कन्वर्ट हुआ होगा, इसका मतलब मास कहीं ना कहीं घट गया होगा माय डियर। आया बात समझ में? यही जो मास में कमी हुई है इसको mass defect नाम दे दिया गया, द्रव्यमान में क्षति या द्रव्यमान में ह्रास कह लीजिए। अब हम आते हैं अपने टॉपिक पे कि इसको यहाँ पे कैसे बोलेंगे। तो सुनिए, जब कोई भी नाभिक का निर्माण होता है माय डियर, कोई भी न्यूक्लियस जब बनता है तो नाभिक में, न्यूक्लियस में कौन होता है? बोला सर प्रोटॉन और न्यूट्रॉन होता है। नाभिक के अंदर तो प्रोटॉन और न्यूट्रॉन होता है। इसका मतलब तो ये हो गया सर कि प्रोटॉन और न्यूट्रॉन जब आपस में मिलेंगे तो न्यूक्लियस बनाएगा, नाभिक बनेगा। इसका मतलब दो चीज़ें आपस में मिल रही हैं, तो प्रोटॉन की कुछ एनर्जी है और इलेक्ट्रॉन के पास भी कुछ एनर्जी होगी, और दोनों के पास अपना अपना मास भी होता है। प्रोटॉन के पास भी द्रव्यमान है और न्यूट्रॉन के पास भी है, लेकिन जब दोनों मिलकर के न्यूक्लियस बनाएंगे तो न्यूक्लियस बनाते ही क्या होगा, एनर्जी रिलीज होगा। दोनों चीज़ें जैसे मिलेंगी एनर्जी रिलीज होगा। और आइंस्टीन के अकॉर्डिंग एनर्जी कैसे रिलीज हुआ होगा, मास ही एनर्जी में कन्वर्ट हुआ होगा, मासेस में कमी आ जाएगी। यानी कि मान लीजिए कि प्रोटॉन का जो द्रव्यमान है, मास है, और जो न्यूट्रॉन का द्रव्यमान है, दोनों अलग-अलग है। मैं ऐसे एज ए एग्जांपल मैं बात करता हूँ, होगा नहीं पर एग्जांपल में बात करता हूँ। मान लीजिए ये, ये एक किलो का है प्रोटॉन, समझने के लिए, और आपका एक न्यूट्रॉन जो है वो भी एक किलो का है। अब एक किलो का प्रोटॉन और एक किलो का न्यूट्रॉन जब आपस में मिलके नाभिक बना लिए, न्यूक्लियस बनाए, तो न्यूक्लियस का जो मास है वो दो किलो होना चाहिए, पर दो किलो नहीं होगा, कितना होगा, 1.9 किलो या 1.8 किलोग्राम होगा। और जो 0.1 किलोग्राम या 0.2 किलोग्राम कमी हो गया, वही मास जो कमा है वो एनर्जी में कन्वर्ट हो गया है माय डियर। आया बात समझ में? तो कभी भी न्यूक्लियस में जो न्यूट्रॉन प्रोटॉन जब आपस में मिलेंगे तो वहाँ एनर्जी रिलीज होगी, और जो एनर्जी रिलीज होगी वो मास ही एनर्जी में कन्वर्ट हुआ होगा, यानी मास में कमी आ जाएगी। यही हमारा mass defect कहलाता है। तो mass defect का फॉर्मूला होता है my dear Z into M P plus A minus Z into M N minus M E. क्या है माय डियर? बोला सर अब किसी तत्व में, किसी मटेरियल में कितना उसमें एटॉमिक नंबर है, कितना प्रोटॉन है, हमें नहीं पता है। तो प्रोटॉन जेड क्या होता है? प्रोटॉन की संख्या, परमाणु क्रमांक, एटॉमिक नंबर, और जितना एटॉमिक नंबर होता है उतना ही इलेक्ट्रॉन और उतना ही प्रोटॉन होता है। बोला बिल्कुल सर यही बात होता है।
तो आपका अगर हमें mass defect निकालनी है तो हम लोग प्रोटॉन का मास जोड़ न्यूट्रॉन का मास दोनों को जोड़ दीजिए और दोनों को जोड़ने के बाद नाभिक के मास जो है उसको घटा दीजिए। मतलब मैंने अभी जैसे एग्जांपल दिया कि एक प्रोटॉन, एक किलो का प्रोटॉन है और एक किलोग्राम का न्यूट्रॉन है, दोनों को जोड़ेंगे तो दो किलोग्राम होना चाहिए, पर नाभिक का मास 1.8 ही किलोग्राम है तो 0.2 केजी गायब हो गया है। तो 0.2 केजी कैसे निकाला आपने? नाभिक का जो द्रव्यमान आया 1.8, उसको आपने प्रोटॉन का मास एक किलो और न्यूट्रॉन का मास एक किलो दोनों को जोड़ दिया तो दो किलो हो गया, और दो किलो में से जो न्यूक्लियस का मास था 1.8 उसको घटा दिया तो आपको 0.2 केजी आ जाएगा, 0.2 केजी का मास कम हो गया है। तो यह आ गया mass defect का फार्मूला। ए माइनस जेड क्या होता है? न्यूट्रॉन की संख्या। जेड क्या होता है? प्रोटॉन की संख्या। एम पी क्या है? एक प्रोटॉन का द्रव्यमान। एम एन क्या है? एक न्यूट्रॉन का द्रव्यमान। और माइनस एम, एम क्या है? नाभिक का जो द्रव्यमान है वो है। तो फटाफट से मैंने सारी बातें समझा दी, आप वीडियो पॉज कीजिए और नोट्स बना लीजिए, ठीक है। वीडियो पॉज करके नोट्स बनाइए। चलिए, आशा करता हूँ आप लोगों ने लिख लिया होगा mass defect के बारे में। अब नेक्स्ट टॉपिक पे चलते हैं माय डियर। अब आपको मैं एक बात बताना चाहता हूँ। नेक्स्ट टॉपिक है हमारा, करेंगे binding energy, बंधन ऊर्जा। binding energy, बंधन ऊर्जा। बोला सर ये binding energy बंधन ऊर्जा का क्या मतलब है, समझ जाइए कि जो आपका mass defect था, फिर से समझिए, आइंस्टीन के अकॉर्डिंग जब नाभिक बना है, जब न्यूक्लियस बना है तो उसका मास कम हो गया है और वो मास एनर्जी में कन्वर्ट हो गया है माय डियर, ऊर्जा में कन्वर्ट हो गया है। यानी कि नाभिक बनने के लिए ऊर्जा रिलीज होनी थी, मास कम होना था। कभी भी नाभिक बनना है तो उसका मास घटना था नाभिक का। आ रहा है बात समझ में, एनर्जी रिलीज होनी थी। अब बोला सर जो एनर्जी रिलीज हो रही है, अगर उतनी ही एनर्जी अगर आप बाहर से सप्लाई कर दे, मान लीजिए कि जब नाभिक बना था, जब न्यूक्लियस बना, न्यूट्रॉन प्रोटॉन आपस में मिला, न्यूक्लियस बना, और न्यूक्लियस बनते वक्त वहां से एनर्जी रिलीज हो गई 10 जूल की, 10 जूल एनर्जी रिलीज हो गई। तो अगर आप बाहर से उस न्यूक्लियस को 10 जूल एनर्जी सप्लाई कर दें तो उसका न्यूट्रॉन प्रोटॉन जो आपस में मिला था एनर्जी निकाल के आप उतनी ही एनर्जी देंगे तो तुरंत उसके बॉन्ड आपस में टूट जाएंगे और न्यूट्रॉन प्रोटॉन अलग हो जाएगा, सेपरेट हो जाएगा। यानी कि जो नाभिक है, न्यूक्लियस है, वो टूट जाएगा, उसका एग्जिस्टेंस बहुत खत्म हो जाएगा, न्यूट्रॉन प्रोटॉन अलग-अलग हो जाएंगे माय डियर। इसका मतलब कि किसी नाभिक में जो न्यूट्रॉन और प्रोटॉन होते हैं माय डियर, उनको अलग करने के लिए जो एनर्जी हम बाहर से देंगे वही एनर्जी binding energy, बंधन ऊर्जा कहलाती है। और वो एनर्जी किसके बराबर होगी, जितनी एनर्जी mass defect की वजह से कम खत्म हो गई थी, बाहर निकल गई थी। यानी mass defect जो डेल्टा एम है, यही mass defect, यही डेल्टा एम एनर्जी में कन्वर्ट हो चुका है। यही मास आइंस्टीन के हिसाब से एनर्जी में कन्वर्ट हो चुका था जो बाहर रिलीज हो गया था। अगर उतना ही एनर्जी हम सप्लाई कर दें तो दोनों क्या हो जाएंगे, फिर से अलग हो जाएंगे। जितनी एनर्जी रिलीज करके वो आपस में मिले थे उतनी ही एनर्जी पा करके फिर वो अलग-अलग हो जाते हैं। इसी एनर्जी को हम लोग binding energy, बंधन ऊर्जा कहा जाता है माय डियर। फटाफट से नोट डाउन कर लेते हैं। The energy required to separate the proton and neutron from nucleus, the energy required to separate the proton and neutron from nucleus is called binding energy. किसी नाभिक में उपस्थित न्यूट्रॉन तथा प्रोटॉन को अलग करने के लिए जितनी ऊर्जा की आवश्यकता होती है, जितनी ऊर्जा की आवश्यकता होती है बंधन ऊर्जा कहलाता है।
बंधन ऊर्जा कहलाता है। फॉर्मूला माय डियर लिख लेंगे आप लोग, बंधन ऊर्जा कितना हो जाएगा, हम लोग फॉर्मूला दिखाएंगे डेल्टा ई बी से, बाइंडिंग बी से binding energy, बी से बाइंडिंग, ई से एनर्जी, डेल्टा लगा देंगे, binding energy कितना हो जाएगा माय डियर, आपने अब मैंने अभी बताया जो मास बाहर कम हो जाएगा, जो mass defect हुआ है वही mass defect जो द्रव्यमान में कमी हुई थी वही एनर्जी में बदला था, और उतनी ही एनर्जी आप बाहर से सप्लाई कर रहे हैं तो टूट रहा है। इसका मतलब जो mass defect के कारण एनर्जी हुआ वही binding energy है, तो इसका मतलब binding energy कितना हो जाएगा, delta M into C square. Einstein के अकॉर्डिंग आइंस्टीन का इक्वेशन क्या था, E बराबर एम सी स्क्वायर, E बराबर एम सी स्क्वायर, तो डेल्टा ई भी क्या हो जाएगा, डेल्टा एम जो mass defect है इंटू सी स्क्वायर। ये डेल्टा एम याद रखेंगे क्या है, mass defect है। यानी कि अगर आपको binding energy निकालनी है माय डियर, तो उससे पहले आपको mass defect पता करना पड़ेगा। लेकिन इस फार्मूले का इस्तेमाल हम लोग करेंगे नहीं, ध्यान दीजिए ये फार्मूला हम लोग केवल थ्योरी, अगर आपके exam में कभी आ गया बंधन ऊर्जा के बारे में तो आप ये दो लाइन लिख करके ये फार्मूला लिख दीजिएगा, delta E B equal to delta M into C square. लेकिन numerical का कैलकुलेशन करते वक्त आपको इस फार्मूले की आवश्यकता कभी नहीं पड़ेगी, delta M equal delta M into C square, ये कभी एनर्जी निकालने के लिए फार्मूला जरूरत नहीं पड़ेगी। बोला क्या जरूरत पड़ेगी, पहले आप इसे नोट डाउन कर लीजिए, मैं हट जाता हूँ, आप पहले नोट डाउन कर लीजिए, ठीक है। अब मैं मिटा देता हूँ। बोला सर अगर कभी भी आपको बंधन ऊर्जा निकालनी है तो आपको क्या करना पड़ेगा, याद रखेंगे क्या करना पड़ेगा आपको बंधन ऊर्जा निकालने के लिए क्या करना पड़ेगा, आपको सबसे पहले delta M mass defect find out करना पड़ेगा। जो mass defect का फार्मूला लिखा था, सबसे पहले mass defect फाइंड आउट कर लीजिए। अब mass defect फाइंड आउट करने के बाद अगर आपको binding energy बतानी है माय डियर, binding energy बतानी है तो डेल्टा एम mass defect निकाल लीजिएगा और उसमें 931 से मल्टीप्लाई कर दीजिएगा, 931 से मल्टीप्लाई कर दीजिएगा, तो ये आपको एनर्जी प्राप्त हो जाएगा किसमें, मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट में। किसमें, मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट में प्राप्त हो जाएगा। क्योंकि मैंने आपको ऑलरेडी पहले ही शुरू में ही आपको एक नोट लिखा रखा था कि वन एटॉमिक मास यूनिट, इसको अगर हम एनर्जी में कन्वर्ट करें तो 931.5 मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट होता है। ये बात मैंने आपको पहले लिखा रखा है। तो दशमलव पाँच को मैंने बोला कि numerical कैलकुलेशन करते वक्त दशमलव पाँच को लिखते नहीं है, उसको हटा देते हैं, खाली 931 माय डियर केवल ले लेते हैं। तो 931 केवल ले लेंगे। तो mass defect एक बार निकालिए, 931 से खाली गुना कर दीजिए, मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट। तो इस फार्मूले का हम इस्तेमाल नहीं करेंगे, numerical करते वक्त इसका इस्तेमाल करेंगे माय डियर, ठीक है। नोट डाउन कर लीजिए।
अब आगे चलते हैं, अगले टॉपिक पे चलते हैं। एक मिनट, चलिए साइलेंट कर दिया। नेक्स्ट टॉपिक आइए, binding energy per nucleon. Next heading है binding energy per nucleon, प्रति न्यूक्लियॉन। ये न्यूक्लियॉन प्रति न्यूक्लियॉन, बंधन ऊर्जा प्रति न्यूक्लियॉन। अब न्यूक्लियॉन का अर्थ क्या है? न्यूक्लियॉन का अर्थ होता है एक प्रोटॉन प्लस एक, छोटे एन से लिखिए कोई दिक्कत नहीं, एक प्रोटॉन प्लस एक न्यूट्रॉन। एक प्रोटॉन और एक न्यूट्रॉन के कॉम्बिनेशन को हम लोग क्या बोलते हैं? एक न्यूक्लियॉन बोलते हैं। न्यूक्लियॉन का अर्थ क्या है? एक प्रोटॉन प्लस एक न्यूट्रॉन। अब बंधन ऊर्जा प्रति न्यूक्लियॉन का मतलब यह हो गया कि आपको किसी नाभिक से एक प्रोटॉन और एक न्यूट्रॉन को अगर बाहर निकालना है, वो तब जो आपकी कितनी एनर्जी खर्च करनी पड़ेगी उसको बंधन ऊर्जा प्रति न्यूक्लियॉन। न्यूक्लियॉन का खाली अर्थ आप समझ गए होते तो ये डेफिनेशन लिखने में कोई दिक्कत ही हमको नहीं है माय डियर। एक प्रोटॉन प्लस एक न्यूट्रॉन के कॉम्बिनेशन को हम न्यूक्लियॉन बोलते हैं। तो बंधन ऊर्जा प्रति न्यूक्लियॉन का मतलब यही हो गया कि नाभिक में तो बहुत सारे प्रोटॉन और बहुत सारे न्यूट्रॉन होंगे, तो उसमें से एक न्यूट्रॉन और एक प्रोटॉन को अगर हमको बाहर निकालना है तो आपको कितनी एनर्जी सप्लाई करनी पड़ेगी, कितनी एनर्जी नाभिक को देनी पड़ेगी, उसको हम लोग बोलेंगे बंधन ऊर्जा प्रति न्यूक्लियॉन। और ये बंधन ऊर्जा प्रति न्यूक्लियॉन यही डिसाइड करता है किसी मेटल के, किसी मटेरियल की स्टेबिलिटी को, अस्थायित्व को। इसका मतलब ये हो गया कि जिस मटेरियल के लिए बंधन ऊर्जा प्रति न्यूक्लियॉन का मान जितना ज़्यादा होगा, उसका मतलब ये हो गया कि उससे आपको एक न्यूट्रॉन और एक प्रोटॉन को बाहर निकालने के लिए उतना ज़्यादा एनर्जी देना है। आ रहा है बात समझ में क्या बोल रहा हूँ माय डियर? बंधन ऊर्जा प्रति न्यूक्लियॉन का अर्थ हुआ कि नाभिक से एक न्यूट्रॉन एक प्रोटॉन को आपको बाहर निकालने के लिए जो ऊर्जा की जरूरत है, एनर्जी की जरूरत है। अगर एनर्जी आपको ज़्यादा लगानी पड़ रही है निकालने के लिए, इसका मतलब ज़्यादा अस्थाई है, स्टेबल है। स्टेबल होगा तो अस्थाई चीज़ को तोड़ने के लिए आपको ज़्यादा ऊर्जा की जरूरत पड़ती है, ज़्यादा एनर्जी लगाना पड़ता है। बोला बिल्कुल सर, एकदम करेक्ट बोल रहे हैं। और जो अस्थाई होगा, जो टेम्पररी होगा, उसको तोड़ने के लिए आपको कम एनर्जी की रिक्वायरमेंट है। बोला बिल्कुल सर, यही बात है।
इसका मतलब कि अगर बंधन ऊर्जा प्रति न्यूक्लियॉन जिसका जितना ज़्यादा होगा वो उतना ही अस्थायी तत्व होता है, और जितना जिसके लिए जितना कम होगा वो उतना ही अस्थायी होगा। तो किसी तत्व की स्टेबिलिटी को, अस्थायित्व को कौन दिखाता है? binding energy प्रति न्यूक्लियॉन बताता है। हालांकि इसमें एक्सेप्शन है, कुछ ग्राफिकल बातें हैं, जैसे कि हम लोग हीलियम हाइड्रोजन की बात करें अगर, तो हाइड्रोजन का नाभिक क्या है? हाइड्रोजन में तो my dear सबसे हल्का होता है, तो सबसे हल्का अगर नाभिक है हाइड्रोजन का तो सबसे ज़्यादा बंधन ऊर्जा उसके लिए है। तो बोला वैसे है नहीं my dear, बंधन ऊर्जा उसके लिए सबसे ज़्यादा नहीं होती है। तो हम ही अभी मैं आपको यहाँ पे फार्मूला लिख देंगे, फार्मूला से आप और भी चीज़ें डिसाइड कर सकते हैं। पहले फटाफट से डेफिनेशन नोट डाउन कर लेते हैं और ये आप लोग लिख लीजिएगा, लिखेंगे the energy required to extract one nucleon from the nucleus is called binding energy per nucleon. एकदम छोटा छोटा डेफिनेशन आपको लिखा रहा हूं। किसी नाभिक से एक न्यूक्लियॉन को बाहर निकालने के लिए आवश्यक ऊर्जा को बंधन ऊर्जा प्रति न्यूक्लियॉन कहा जाता है। और फॉर्मूला क्या होता है? फॉर्मूला लिखेंगे my dear, formula हो जाएगा इसका बंधन ऊर्जा प्रति न्यूक्लियॉन। ये तो बंधन ऊर्जा का फॉर्मूला था और एन लगा दिया मैंने प्रति न्यूक्लियॉन। क्या हो जाएगा? बोला सर बंधन ऊर्जा अपॉन आपको क्या हो जाएगा? एटॉमिक मास, परमाणु भार। ये क्या है? एटॉमिक मास है परमाणु द्रव्यमान, परमाणु द्रव्यमान कह लीजिए, परमाणु भार कह लीजिए, ठीक है। तो ये फार्मूला है binding energy प्रति न्यूक्लियॉन का, ठीक है। इसका मतलब आप देख सकते हैं कि परमाणु भार जिसका जितना ज़्यादा होगा, परमाणु भार जितना ज़्यादा होगा, द्रव्यमान संख्या जितना ज़्यादा होगा, उसके लिए binding energy का मान क्या होगा, उतना ही कम। और जिसके लिए binding energy का मान मैटर उतना ही जितना कम रहेगा उतना अस्थायी है। जितनी आपको कम ऊर्जा की जरूरत पड़ रही है तोड़ने के लिए, निकालने के लिए, उतना अस्थायी हो जाएगा वो। ये बात होता है मैटर। इसका मतलब ये होता है कि जो भारी नाभिक होते हैं, जो भारी नाभिक होते हैं वो अस्थायी होते हैं, और जो हल्के लाइट न्यूक्लियस होते हैं वो स्टेबल ज़्यादा होते हैं। पर इन सब के बीच में सबसे ज़्यादा स्टेबल कौन होता है आपका, कौन होता है my dear? Ferrous, iron, लोहा। लोहा क्या होता है? सबसे ज़्यादा अस्थायी तत्व होता है। यानी कि लोहे के नाभिक से अगर आपको न्यूट्रॉन प्रोटॉन को बाहर निकालना है तो सबसे ज़्यादा एनर्जी आपको खर्च करनी पड़ती है my dear, ठीक है। मैं हट जाता हूँ, आप पहले फटाफट से वीडियो पॉज कीजिए, नोट्स बनाइए। और मैं एक बात सभी से कह देना चाहता हूँ my dear, आप जो भी स्टूडेंट हैं my dear, अगर आप वीडियो डाउनलोड करके देख रहे हैं तो प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है, प्लीज़ वीडियो आप डाउनलोड करके नहीं देखें, ब्राउजिंग करके देखें my dear. Downloading करके देखेंगे उसमें कुछ समस्याएं मेरे लिए उत्पन्न हो सकती हैं, तो आप डाउनलोड ना करें, ब्राउजिंग करके ही वीडियो को देखें my dear, ठीक है। चलिए नोट लिख लेंगे। The stability of nucleus, ये नाभिक के, ये नाभिक के अस्थायित्व तो होता है को दर्शाता है।
Heavy nucleus are unstable, भारी नाभिक अस्थायी होते हैं, ठीक है। और third number iron, Fe has highest stable, लोहा का नाभिक सबसे ज़्यादा फेरस न्यूक्लियस लिख लीजिए यहाँ पे, ferrous nucleus has highest stability, stably मिटाइए इसे, ferrous nucleus has highest stability, लोहा का नाभिक सबसे ज़्यादा स्थायी होता है माय डियर। तो ये कुछ बातें थी binding energy प्रति न्यूक्लियन से। तो कभी अगर क्वेश्चन आएगा बंधन ऊर्जा प्रति न्यूक्लियन तो आप उसका डेफिनेशन लिख दीजिएगा, फार्मूला लिख दीजिएगा, और अगर संभव हो सके तो ये नोट भी लिख दीजिएगा, तो आपको 2 में 2 मार्क्स आपको बहुत आसानी से मिल जाएंगे my dear, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ने से पहले थोड़ा इंक ले लेता हूँ मैं। आगे बढ़ते हैं my dear, next topic पे चलते हैं। अच्छा, आजकल मैं देख रहा हूँ my dear, आजकल जो है शादियों का सीजन खूब जम के चल रहा है। आजकल शादियों का सीजन खूब जम के चल रहा है और आप सभी का exam भी सर पे है my dear. तो इस बात का खासा ख्याल रखें, क्योंकि मैं यहाँ ऑफलाइन में भी देख रहा हूँ सारी चीज़ें। बहुत सारे बच्चे इतने नज़दीक, एक तो 8 महीने क्लासेस नहीं हुई, अब जो थोड़ी बहुत क्लासेस हो भी रही हैं उसमें भी बच्चे जा रहे हैं शादियों में। तो ये आपके लिए बहुत बड़ी समस्या हो सकती है। अगर थोड़ा भी क्वेश्चन मुश्किल आया तो मुश्किलें आपके लिए बढ़ जाएंगी my dear, आपके लिए मुश्किलें बहुत बढ़ जाएंगी। तो आप शादियों से कोशिश कीजिए कि बहुत अर्जेंट हो तो आप एक दिन आप वहाँ पे मैनेज करें, वरना एक दिन की शादियों में मैं देख रहा हूँ कि 5 से 7-7 दिन बच्चे गायब हैं, पढ़ाई से कोई लेना देना नहीं हो रहा है उनका। तो ऐसी स्थिति में आपके लिए बहुत समस्या खड़ी हो सकती है, क्योंकि ऐसे सिचुएशन में एक दिन भी आपके लिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है my dear. तो इस बात का ख्याल रखिएगा, ठीक है। आगे चलते हैं, आगे नेक्स्ट थोड़ा सा टॉपिक एक दो निपटाते हैं। नेक्स्ट लिखिए nuclear fission.
नाभिकीय विखंडन। ये आप टेंथ में पढ़ के आए, कोई बड़ी चीज नहीं है। When a heavy nuclei is broken into two light nuclei, then this phenomena is called nuclear fission. जब एक भारी नाभिक, जब एक भारी नाभिक दो हल्के नाभिकों में टूट जाता है तब इस घटना को नाभिकीय विखंडन कहा जाता है। मतलब भारी नाभिक अगर टूटेगा, हल्का नाभिक बनाएगा तो नाभिकीय विखंडन। बहुत बच्चों का एक ही क्वेश्चन होता है कि सर nuclear fission और nuclear fusion में हम अंतर ही नहीं समझ पाते हैं। नाभिकीय विखंडन और नाभिकीय संलयन में, my dear, विखंडन में विखंडित हो जाना है, टूट जाना है, और संलयन मतलब मिल जाना होता है। तो ये शब्द का खेला है, शब्द को बस आप पकड़िए, कभी आपसे सामने गलतियां नहीं होंगी, दिक्कत नहीं होगी। विखंडित मतलब टूट जाना, आ रहा है बात समझ में, और संलयन मतलब मिल जाना होता है। तो संलयन में चीज़ें मिलेंगी और विखंडन में चीज़ें टूटेंगी my dear. तो टूटेगी कौन? जो भारी नाभिक होगा, जो भारी न्यूक्लियस होगा, टूट के हल्का न्यूक्लियस में बन जाएगा। और संलयन में क्या होगा, चीज़ें आपस में मिलेंगी तो दो हल्का मिलकर के भारी नाभिक बनाएगा। आ रहा है बात समझ में? बस इतनी सी बात और इतना ही एक लाइन भी आपको, बस एक लाइन ही डेफिनेशन आपको जानना है। जस्ट यहाँ पे एक एग्जाम्पल हम लोग लिख लेते हैं, ठीक है। आशा करता हूँ आप वीडियो रोक करके लिख लेंगे। मैं मिटा दे रहा हूँ ऊपर वाला, ऊपर वाला मिटा करके, और फिर मैं एक एग्जाम्पल लिख देता हूँ, आप एग्जाम्पल लिख लेंगे, ठीक। आपका जो आपका यूरेनियम होता है my dear, uranium, ये यूरेनियम में जब आप एक हल्का न्यूट्रॉन, ऐसा न्यूट्रॉन जिसका स्पीड क्या हो, बहुत कम हो, मंदगामी, ये कैसा हो, मंदगामी हो, वेरी लो स्पीड के साथ जा रही हो, तो ये न्यूट्रॉन इसके नाभिक को तोड़ेगा, यूरेनियम के नाभिक को, और दो नए तत्व बनाएंगे, एक बेरिलियम एक क्रिप्टन। तो क्रिप्टन छत्तीस बानवे, बेरिलियम छप्पन एक सौ इकतालीस, मतलब ये बनेगा। और साथ में क्या बनता है, साथ में आपको तीन न्यूट्रॉन, तीन extra neutron plus huge amount of heat, ये हीट कह लीजिए या एनर्जी कह लीजिए, ये रिलीज होता है। और तीन क्या निकल-, निकलते हैं, ये फास्ट मूविंग न्यूट्रॉन, ये फास्ट मूविंग न्यूट्रॉन। ये आप एग्जाम्पल में नोट डाउन कर लेंगे। ये एक डेफिनेशन लिख दीजिएगा और डेफिनेशन लिखने के बाद आप एक एग्जाम्पल लिख दीजिएगा नाभिकीय विखंडन के बारे में, अगर कभी आएगा तो, कि यूरेनियम का नाभिक पे अगर आप मंदगामी वेरी स्लो मूविंग न्यूट्रॉन, अगर स्लो मूविंग न्यूट्रॉन टकराएगा तो यूरेनियम का नाभिक टूट करके दो हल्के नाभिकों में बदल जाता है, बेरिलियम के और क्रिप्टन के नाभिकों में बदल जाता है, और साथ में तीन और न्यूट्रॉन उत्पन्न होते हैं। इसके नाभिक तोड़ने के लिए एक हल्का न्यूट्रॉन चाहिए था और जब टूटेगा तो तीन गो न्यूट्रॉन उत्पन्न होता है, जिसका जो स्पीड जो होता है वो बहुत ज़्यादा होता है, फास्ट मूविंग न्यूट्रॉन होते हैं, और साथ में huge amount of energy release होता है, काफ़ी एनर्जी निकलता है माय डियर। ठीक है, तो ये आप नोट डाउन कर लीजिए। नेक्स्ट हम लोग देख लेते हैं क्या चीज़, नाभिकीय संलयन के बारे में, nuclear fission के बारे में। मैं ऊपर वाला मिटा भी देता हूँ क्योंकि नेक्स्ट टॉपिक पढ़ना है हमें, आप लिख लीजिएगा। चलिए नेक्स्ट है माय डियर nuclear fusion, नाभिकीय संलयन। When two light nuclei are combined to form a heavy nuclei, then this phenomena is called nuclear fission, fusion. जब दो हल्के नाभिक मिलकर एक भारी नाभिक का निर्माण करते हैं, जब दो हल्के नाभिक मिलकर एक भारी नाभिक का निर्माण करते हैं तब इस घटना को नाभिकीय संलयन कहा जाता है। ठीक है, एग्जाम्पल नोट डाउन कर लेंगे। One H one plus one H one क्या मिलेगा बन के वन एच टू, और साथ में huge amount of energy, huge energy, बहुत अधिक मात्रा में ऊर्जा मुक्त होता है, बहुत अधिक। नाभिकीय विखंडन की तुलना में नाभिकीय संलयन में आपको बहुत ज़्यादा एनर्जी रिलीज होती है माय डियर। फटाफट से नोट डाउन कर लेंगे। ये है नाभिकीय विखंडन और नाभिकीय संलयन माय डियर। चलिए मैं अब इसे मिटा देता हूँ। मैं हर टाइम हमेशा हट जाता हूँ ताकि आप आराम से वीडियो पॉज करें तो आपको कहीं भी स्क्रीन पे मैं ना दिखूँ, कोई शब्द आपको ऐसे छिप ना जाए मेरे शरीर से, इसलिए मैं हमेशा हट जाता हूँ। ठीक है, चलिए अब मैं मिटा देता हूँ। अब आज के लिए हम लोग लास्ट टॉपिक पे आ गए हैं और आपका न्यूक्लियस चैप्टर आज की ख़त्म हो जाने वाला है। आज हम लोग का न्यूक्लियस चैप्टर का लास्ट क्लास है माय डियर। ठीक है, लास्ट हेडिंग बनाइए, न्यूक्लियर रिएक्टर, नाभिकीय संयंत्र।
My dear nuclear नाभिकीय संलयन जो आपका न्यूक्लियर नाभिकीय संयंत्र है, जो न्यूक्लियर रिएक्टर होता है, जहाँ पे हम लोग बिजली बनाते हैं जो यूरेनियम की हेल्प से, जैसे कि थर्मल पावर प्लांट में हम लोग कोयला की हेल्प से, कोयला की हेल्प से पानी को उबालते हैं, भाप बनाते हैं, टरबाइन पे लाते हैं, शाफ्ट घुमाते हैं my dear, और आपका जनरेटर के थ्रू हम लोग करंट मिल जाता है। तो ये थर्मल पावर प्लांट की बात हम लोग नहीं कर रहे हैं, हम लोग बात कर रहे हैं न्यूक्लियर रिएक्टर की, नाभिकीय संयंत्र की, जहां से हम लोग बिजली उत्पन्न करते हैं my dear. Bharat में चार या पाँच मुश्किल से नाभिकीय संयंत्र हैं आपके तमिलनाडु, राजस्थान और उत्तराखंड में, ये तीन जगहों पे आपको मिलेगा नाभिकीय संयंत्र। हालांकि महाराष्ट्र में भी काफ़ी चल रहा है इसके लिए पर्पस, पर पांच है भारत में, उसमें से एक बंदी है, चार ही शायद काम कर रहा है फिलहाल नाभिकीय संयंत्र, जहाँ पे हम लोग बिजली उत्पन्न करते हैं। और सबसे ज़्यादा नाभिकीय रिएक्टर किसके पास है? जापान के पास है। जापान में सत्तर से अस्सी प्रतिशत तक बिजली जो है नाभिकीय संयंत्र द्वारा ही उत्पन्न किया जाता है my dear. यानी कि इसका स्ट्रक्चर जो है काफ़ी लंबा चौड़ा है, तो उतना हमें लंबा चौड़ा लिखना नहीं है, ना ही आपके exam में कभी ये क्वेश्चन आएगा। लेकिन यहाँ से दो छोटे छोटे टॉपिक हैं जो अक्सर exam में पूछ लिए जाते हैं, उसी का डेफिनेशन लिखने के लिए मैं इसका छोटा सा एक फोटो डायग्राम ड्रॉ कर देता हूँ, ठीक है। तो आप बस इतनी सी, इतना ही डायग्राम अपनी कॉपी में ड्रॉ कर लीजिए, बना लीजिए, ठीक है। ये फोटो आप बना लेंगे अपनी कॉपी में। यहाँ से आएगा और यहाँ से निकल जाएगा। कौन? कूलेंट, हिंदी होगा शीतलक। शीतलक आएगा और शीतलक यहाँ से आउट कर जाएगा, यहाँ से इन करेगा, यहाँ से आउट हो जाएगा, ठीक। ये है आपका चेंबर, चेंबर है जिसमें हम लोग नाभिकीय रसायन, नाभिकीय अभिक्रिया होती है। ये क्या है? ये जो ऊपर में बना हुआ है एक दो, ये दो जो बना है क्या होता है, इसको बोलते हैं हम लोग कंट्रोलिंग रॉड।
नियंत्रक छड़, ठीक। ये जो नीचे में तीन बना रखा है ये क्या है? ये है फ्यूल रॉड। ये फ्यूल रॉड किसका बना होता है? मैंने अभी बोला आपका, हम लोग यूरेनियम के हेल्प से बनाते हैं, मोस्टली यूरेनियम के हेल्प से। अब ये जो बीच बीच में बना हुआ है, ये यहाँ पे डॉट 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 ये बना हुआ है, ये क्या है? ये है moderator, मंदक। ये छोटा सा फोटो है आपका नाभिकीय संयंत्र का, जिसमें हमने कुछ कंपोनेंट के नाम बताए हैं। ऐसे बहुत सारे कंपोनेंट होते हैं, हीट एक्सचेंजर होता है, पंप होता है, टरबाइन जनरेटर, सब कुछ लगा होता है इसके साथ में। पर आपको वो सब वीडियो फोटो में मैंने नहीं रिप्रेजेंट कर रखा है, नहीं दिखा रखा है। आप बस इतना सब बना लेंगे अगर कभी आ गया तो, लेकिन फिर भी मुझे पता है कि कभी एग्जाम में आता नहीं है। लेकिन यहाँ से वो टॉपिक जो एग्जाम में अक्सर आता है वो क्या था, कभी-कभी हमारे एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछता है कि moderator का क्या काम होता है, नाभिकीय संयंत्र में moderator का क्या काम होता है और नाभिकीय संयंत्र में शीतलक का क्या काम होता है। ये दो क्वेश्चन पूछे गए हैं, यही बताने के लिए मैंने आपको ये फोटो बनाया हुआ है कि आखिर moderator मंदक क्या होते हैं, इनका क्या काम है, और शीतलक कौन होते हैं और इनका क्या काम होता है नाभिकीय संयंत्र में। तो मैं हट जाता हूं, पहले आप फोटो ड्रॉ कर लीजिए अच्छे से। चलिए अब मैं फटाफट से आपको moderator का काम बता देता हूं। नाम पे जाइए my dear, नाम पे मंदक, मॉडरेट मतलब धीरा कर देना, मंदा कर देना, कम कर देना। तो मैंने आपको बताया कि कोई भी नाभिकीय अभिक्रिया होने के लिए, अभी मैंने आपको एग्जाम्पल नाभिकीय विखंडन में करा दिखाया था कि एक धीमी गति से जब न्यूट्रॉन टकराएगा तभी नाभिकीय नाभिक टूटता है। तो नाभिकीय संयंत्र में हम लोग यूरेनियम के नाभिक को तोड़ते हैं, यूरेनियम के नाभिक को तोड़ते हैं। तो यूरेनियम का नाभिक कब टूटेगा, यूरेनियम का न्यूक्लियस कब टूटेगा? जब हम लोग एक स्लो मूविंग न्यूट्रॉन उसको सप्लाई करेंगे, ऐसा न्यूट्रॉन जिसकी स्पीड क्या हो, कम हो my dear. इस न्यूट्रॉन को हमें सप्लाई करना होता है और इस सप्लाई करने का काम कौन करता है? कंट्रोलिंग रॉड, नियंत्रक छड़। आपको पता है कंट्रोल करने वाला है, इस पूरे रिएक्शन को क्या करता है, कंट्रोल करता है, यानी कि कब बंद करना है, कब स्टार्ट करना है, क्या करना है, ये कंट्रोलिंग रॉड का काम होता है। moderator का काम होता है क्या करना my dear, moderator का काम है, समझ लीजिए, मैं इसको लिखाने वाला नहीं हूं, जस्ट आपको समझा रहा हूं, आप समझ के खुद से लिख सकते हैं। moderator का क्या काम है my dear, नाम ही से पता चल रहा है कि स्पीड को कम करना है। मैंने जब आपको पिछला नाभिकीय विखंडन लिखाया था, नाभिकीय विखंडन में आपको जब दिखाया था तो आपको देखा था कि बेरिलियम क्रिप्टन तो बनते ही बनते हैं, साथ में तीन गो न्यूट्रॉन निकलते हैं, तीन न्यूट्रॉन निकलते हैं और तीनों न्यूट्रॉन की स्पीड बहुत ज़्यादा होती है। और हमें रासायनिक अभिक्रिया कराने के लिए न्यूक्लियर रिएक्टर, हमें न्यूक्लियर रिएक्शन, नाभिकीय आप कहेंगे अभिक्रिया करवाने के लिए आपको क्या ज़रूरत है, समय की ज़रूरत है। और अगर किसी की स्पीड ज़्यादा है तो उसके पास तो टाइम ही नहीं है रिएक्शन करने का, इसीलिए हमें क्या करना पड़ता है, उसकी स्पीड को कम करना पड़ता है। जब एक यूरेनियम का नाभिक टूटेगा तो तीन न्यूट्रॉन बाहर निकलेंगे। अब तीन न्यूट्रॉन की स्पीड है ज़्यादा और हमें बाकी के नाभिक को भी तोड़ना है, बाकी के न्यूक्लियस को भी तोड़ना है माय डियर। तो स्पीड ज़्यादा होने से वो रिएक्शन करते ही नहीं है, तो टूटता ही नहीं है माय डियर। इसीलिए उनकी स्पीड को धीमा कर दिया जाता है, स्लो मूविंग कर दिया जाता है, ताकि स्लो हो जाएंगे तो जाकर के नाभिक को तोड़ेंगे और आगे रिएक्शन होगा और हमें एनर्जी मिलेगा माय डियर। तो इसलिए हम लोग किसका इस्तेमाल करते हैं, moderator का इस्तेमाल करते हैं। तो आशा करता हूँ आप समझ के खुद से एक लाइन दो लाइन लिख सकते हैं। ये moderator का काम होता है नाभिकीय अभिक्रिया में, ना न्यूक्लियर रिएक्टर में जो फास्ट मूविंग न्यूट्रॉन है, यानी कि नाभिकीय संयंत्र के अंदर जो नाभिकीय अभिक्रिया होगी, उस नाभिकीय अभिक्रिया में जो न्यूट्रॉन निकलेंगे उनकी स्पीड ज़्यादा होगी और उनकी स्पीड को हमें कम करना है। क्यों कम करना है? क्योंकि हमें स्लो मूविंग न्यूट्रॉन की ज़रूरत है आगे के नाभिक को तोड़ने के लिए, इसीलिए हम लोग moderator का इस्तेमाल करते हैं। ठीक है माय डियर। और moderator का एग्जाम्पल क्या हो जाएगा, हेवी वाटर हो जाता है। क्या हो जाता है, डी टू ओ, या हम लोग नॉर्मली एच टू ओ भी, सिंपल वाटर भी इस्तेमाल कर लेते हैं moderator में। ठीक, दूसरा होता है कूलेंट। कूलेंट जो होता है, जाहिर सी बात है, नाम ही से जाइए, शीतलक। शीतलक का क्या काम है, अब जाहिर सी बात है नाभिकीय रिएक्टर है, बहुत सारे मशीन लगे हुए हैं, तो हीट तो जनरेट होगा ही। अब हीट जनरेट होगा तो हम तो चाहते हैं कि हमारा मशीन गर्म ना हो, वो ठंडा रहे, इसीलिए इस चैम्बर के चारों ओर हम एक हम बहाव करवाते हैं कूलेंट का। ये कूलेंट क्या करता है माय डियर, यहाँ से जो भी हीट निकलेगा वो ज़्यादा से ज़्यादा हीट को अपने पास ले करके और इधर से निकल जाता है। तो ऐसा हीट लेकर के निकल जाएगा तो चैम्बर हमारा ठंडा रहेगा, चैम्बर का टेम्परेचर बना रहेगा, मेंटेन रहेगा माय डियर, क्योंकि न्यू नाभिकीय अभिक्रिया होगी, एनर्जी रिलीज होगी, हीट भी उत्पन्न होगा, तो चैम्बर गर्म होगा। ये कंट्रोलिंग रॉड, फ्यूल रॉड, ये सब बहुत गर्म होंगे, तो हम चाहते हैं कि चैम्बर का टेम्परेचर एक कांस्टेंट बना रहे, इसलिए बाहर से हम लोग शीतलक का इस्तेमाल करते हैं, कूलेंट का इस्तेमाल करते हैं, जो क्या करता है, ऊष्मा को अवशोषित कर लेता है, चैम्बर से हीट को ले लेता है और बाहर निकल जाता है। तो शीतलक का काम यही होता है। शीतलक में हम भी हम लोग किसका इस्तेमाल करते हैं, डी टू ओ का इस्तेमाल करते हैं, या लिक्विड सोडियम का भी इस्तेमाल किया जाता है। लिक्विड सोडियम या हेवी वाटर, डी टू ओ का मतलब हेवी वाटर का भी इस्तेमाल किया जाता है शीतलक के रूप में माय डियर, ठीक। और शीतलक की खासियत क्या होनी चाहिए, उसका विशिष्ट ऊष्मा का मान, स्पेसिफिक हीट का मान शीतलक का ज़्यादा होना चाहिए। ज़्यादा होगा विशिष्ट ऊष्मा तभी ना ज़्यादा हीट ले पाएगा, ग्रहण कर पाएगा। बोला बिल्कुल सर। और उसका बॉइलिंग पॉइंट भी ज़्यादा होना चाहिए। ऐसा नहीं कि हीट ले और यही खुद ही बॉयल होने लग जाए माय डियर, तो ऐसा भी नहीं होना चाहिए। तो आपको पता है वैसे भी हेवी वाटर या वाटर के बॉइलिंग पॉइंट काफ़ी ज़्यादा है और उसका स्पेसिफिक हीट आपको पता है पानी का स्पेसिफिक हीट विशिष्ट रूप में सबसे ज़्यादा होती है माय डियर, इसलिए हम लोग उसी का इस्तेमाल करते हैं कूलेंट में भी और यह है moderator में। कंट्रोलिंग रॉड का काम मैंने आपको बता ही दिया आपको कि इस नाभिकीय अभिक्रिया को शुरू करना है तो न्यूट्रॉन को सप्लाई कीजिए, बंद करना है तो सब न्यूट्रॉन को ले लीजिए, या आपको अगर कंट्रोल्ड चेन रिएक्शन करानी है, ऐसा रिएक्शन करवाना है जिसमें कि कंट्रोल्ड हो, कोई एक्सेस ज़्यादा फालतू की एनर्जी रिलीज ना हो, तो ऐसे केस में हम लोग न्यूट्रॉन को एब्जॉर्ब करवाने जाते हैं। मतलब तीन जो न्यूट्रॉन निकलता है उस तीन न्यूट्रॉन में से दो न्यूट्रॉन को ये ऑब्जर्व कर लेगा, एक न्यूट्रॉन जाएगा तो एक ही नाभिक को तोड़ेगा, फिर तीन न्यूक्लियस निकलेंगे, फिर तीन न्यूट्रॉन निकलेगा, तीन में से फिर दो को ऑब्जर्व कर लेता है। तो कंट्रोल करने का, कुल मिला के ये कंट्रोल करने का काम करता है पूरी तरीके से हमारा कंट्रोलिंग रॉड। और ये किसका बोला बना होता है, कई बार लोग पूछता है कि ये किसका बना होता है, तो ये भी आप चाहें तो लिख लेंगे कैडमियम, कैडमियम या बोरॉन का बना होता है। नियंत्रक छड़ कंट्रोलिंग रॉड किसका बना होता है, कैडमियम या बोरॉन का बना होता है। तो ये है था माय डियर आपका न्यूक्लियस चैप्टर, और एटम और न्यूक्लियस पूरी तरीके से समाप्त हो गया है। MODERN PHYSICS के दो चैप्टर पूरी तरह से आपके खत्म हो गए, एक है ड्यूल नेचर ऑफ रेडिएशन और दूसरा atom and nucleus my dear. यानी कि चार यूनिट पढ़ना था सिलेबस के अकॉर्डिंग, दो यूनिट आपका पूरी तरह से समाप्त हो चुका है। अब हम लोग शुरू करने वाले हैं माय डियर नेक्स्ट दिन से, अगले दिन से सेमीकंडक्टर और पूरी MODERN PHYSICS का मोस्ट इंपॉर्टेंट चैप्टर। क्यों? क्योंकि सबसे ज़्यादा नंबर के क्वेश्चन आपके एग्जाम में सेमीकंडक्टर से ही पूछे जाने वाले हैं। तो इस बात का ख्याल रखिए, अपना भी ख्याल रखिए, पढ़ाई मन लगा के करिए। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।